सर्वेभ्यो नमः। Devvani sanskritam YouTube channel में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, तर्कसंग्रह को पढ़ रहे हैं। अभी तक हमने आपको इसकी आठ कक्षाएँ पढ़ा दी हैं। आज इसकी नौवीं कक्षा को पढ़ेंगे। सभी पाठकों के लिए यह लघु ग्रंथ अत्यंत महत्वपूर्ण है, ठीक है। इस पुस्तक के विषय में मैंने आपको पहले ही बता दिया है, पुनः बताने की आवश्यकता नहीं है। पीछे की कक्षाएँ आप देख लीजिएगा यदि नया देख रहे हैं तो, ठीक है। तो गत कक्षा में हमने तत्रादौ द्रव्य निरूपणम, जो सप्त पदार्थ हैं उनमें जो द्रव्य हैं नौ प्रकार के, तो उन द्रव्यों में प्रथम द्रव्य जो पृथ्वी द्रव्य है उसका, उसके विषय में चर्चा यहाँ पर श्रीमन, श्रीमदन्नम भट्ट जी ने की थी, ठीक है। ये तर्क संग्रहकार ने यहाँ पर पृथ्वी का लक्षण बता दिया था, ये मैंने विस्तार से आपको समझा दिया था, पूरी कक्षा में यही समझाया था कि तत्र गंधवती पृथ्वी, पृथ्वी कैसी होती है, गंधवा, गंधवती होती है, गंध वाली होती है। अर्थात पृथ्वी हम तभी उसको मानेंगे उसमें गंध आ रही है। का द्विविधा वो दो प्रकार की होती है, पृथ्वी के फिर विभाग कर दिए, नित्या अनित्या च, एक नित्य, उसका भाग एक नित्य होता है, एक अनित्य होता है। नित्या परमाणु रूपा, परमाणु रूप में जो पृथ्वी रहती है वो नित्य पृथ्वी होती है, वो कभी नष्ट नहीं होती है, परिवर्तित नहीं होती है। अनित्या कार्य रूपा, और जो कार्य रूप होती है वो अनित्य होती है, परिवर्तित होती रहती है। जैसे बहुत कई सारे उदाहरण दिए थे, घर है, मिट्टी, मिट्टी के घड़ा है, ये सारा बदलते रहते हैं, घड़ा बना देते हैं फिर उसका और कुछ बना देते हैं, तो वो अनित्य रूप है। और भी ये शरीर रूप भी है। पुनस्त्रिविधा शरीरेंद्रिय विषय भेदात, और वो जो कार्य रूप वो अनित्य पृथ्वी है उसके भी तीन विभाग कर दिए। एक तो कर दिया शरीर, एक इंद्रिय और एक विषय। विषय में ये घड़े आदि सब कुछ आ जाएँगे, शरीर एक ही अलग हो गया, ठीक है। इंद्रिय जो हमारी ज्ञान इंद्रिय है वो, ठीक है। शरीरम अस्मदादि नाम, माने ये जो हम सभी के जो शरीर हैं वो शरीर हैं पृथ्वी के अनित्य रूप में। इंद्रियम गंध ग्राहकम घ्राणम, और क्या है जो इंद्रिय है वो गंध ग्राहक वाली है।
इंद्रियम, इंद्रिय जो पृथ्वी का जो अनित्य अनित्य पृथ्वी है, उसकी इंद्रिय यहाँ बताई थी कि इंद्रिय रूप में है तो इंद्रिय उसकी क्या है? घ्राणम, घ्राण इंद्रिय है। गंध ग्राहक हमको गंध को ग्रहण करने वाली इंद्रिय है, वो क्या है? पृथ्वी, अनित्य पृथ्वी का एक रूप है, ठीक है? नासाग्रवर्ती, और वो नासिका के अग्रभाग यहाँ पर रहती है। ये नासिका नहीं तो कबर है, इसके अंदर शक्ति है, वो शक्ति की बात कर रहे हैं। और विषयो मृत पाषाणादि, जो विषय जो विषय रूप में अनित्य पृथ्वी है वो मिट्टी, पत्थर, पहाड़, ये सारे क्या हैं? उसमें आ जाएँगे। वृक्ष आदि ये सब कुछ इसी में आ जाएँगे विषय रूप में, विषय रूप अनित्य पृथ्वी में। ये मैंने आपको विस्तार से पढ़ा दिया, एक मोटी सी आवृत्ति करा दी। अच्छा जी, अब इस पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं। यही मैंने बताया था कि चर्चा करेंगे अगली कक्षा में। अब यहाँ पर जो लक्षण बनाया, वो लक्षण क्या बनाया मुख्य रूप से? गंधवती पृथ्वी। जिस भी पदार्थ में गंध आती है उसको हम पृथ्वी कहेंगे। ये पृथ्वी का लक्षण है। अब कोई जिज्ञासु शंका कर सकता है, प्रश्न कर सकता है। क्या कर सकता है कि भाई गंध तो जल में भी आती है, जल को सूंघते हैं तो गंध आती है कभी कभी भिन्न भिन्न प्रकार की गंध आती है। कभी वायु चलती है, हवा चलती है तो हवा में भी गंध आ जाती है। अग्नि में तो गंध नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर ये शंका हो सकती है जिज्ञासु के सामने, आप सभी के मन में भी हो सकती है, कई पाठकों ने की भी है कि लक्षण बनाया श्रीमद अन्नम भट्ट जी ने कि गंध जिस इसमें होती है उसको वो पृथ्वी होती है, परंतु जल में भी हम देखते हैं तो क्या जल को भी पृथ्वी बोलेंगे क्या? क्या वायु में कभी गंध आती है तो उसको भी पृथ्वी बोलेंगे क्या? ये लक्षण क्या उसमें भी जा रहा है मोटे रूप में। इसका निराकरण कैसे होगा? इसका निराकरण करने के लिए न्याय दर्शन पद्धति में दो शब्द हैं, दो शब्द हैं। एक शब्द है अन्वय, क्या है? एक शब्द है अन्वय और एक शब्द है व्यतिरेक। लिख लीजिएगा, आप थोड़ी सी इस पर चर्चा करेंगे, आज इसी को समझना है।
शब्द लिख लीजिएगा, अन्वय। अन्वय। दूसरा शब्द है आपका व्यतिरेकः। ठीक है? इस पुस्तक के अंदर ये सभी दिया है, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये बता रहा हूँ, ये इसके अंदर दिया है, मैं आपको समझाने का काम कर रहा हूँ, ठीक है? मैं कोई अपनी तरफ़ से नहीं ला रहा ये शब्द, ये तो इस न्याय दर्शन के पढ़ने पढ़ाने वालों की जो पद्धति है, उन्होंने जो प्रक्रिया बनाई है, उसी को मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, मैं उसमें कोई नया कुछ नहीं जोड़ रहा, ठीक है? ये आपके पास पुस्तक है तो पुस्तक में भी विस्तार से लिखा हुआ है। अन्वय व्यतिरेक। यहाँ पर आप देखेंगे अन्वय को, अन्वय किसको कहते हैं? वैसे तो अन्वय क्या होता है, किसी एक कोई भी विषय है उसमें जो शब्द आदि होते हैं, श्लोक आदि होते हैं, उनके पदों का अन्वय करते हैं, क्रम से रखते हैं, अर्थ के अनुसार क्रम से रखते हैं। पर यहाँ पर थोड़ा सा अन्वय का अर्थ अलग है, वो क्रम से रखने वाला नहीं है। व्यतिरेक का अर्थ आप शायद ही शायद ही जानते होंगे, तो व्यतिरेक का अर्थ भी आपको समझा देंगे, ठीक है। यहाँ पर इसके लिए हमारे आचार्यों ने इसके के हम अन्वय किसको कहें, व्यतिरेक किसको कहें, उसके लिए छोटे छोटे से वाक्य बना दिए। मैं यहाँ लिख देता हूं, तत्सत्वे तत्सत्वमिति अन्वयः। लिख लीजिएगा, आप नोट करते जाइएगा। तत्सत्वे तत्सत्वमिति अन्वयः। ठीक है, ये अब दिख जाएगा आपको पूरा, ठीक है। क्या है? तत्सत्वे तत्सत्वम इति अन्वयः। इसका अर्थ है कि किसी की, किसी का भी हमको ज्ञान हो रहा है।
किसी का भी हमें मानिएगा, जल में गंध का ज्ञान हो रहा है, अनुभव हो रहा है। तो कहते हैं कि वो गंध उसका, गंध उसका ही अपना धर्म है जल का, अथवा नहीं है, ये कैसे पहचाने? गंध जल का अपना धर्म है अथवा नहीं है, ये कैसे पहचाने? गंध पृथ्वी का अपना धर्म है अथवा नहीं है, ये कैसे पहचाने? गंध वायु का अपना धर्म है अथवा नहीं है, ये कैसे पहचाने? ऐसे अन्यत्र भी हम घटा सकते हैं। उसके लिए ये दो है। कहते हैं कि तत्सत्वे तत्सत्वम इति अन्वय। जहाँ पर भी कहीं ऐसी शंका आने लगे, आशंका उत्पन्न हो जाए कि भाई जल का, जल में गंध आ रही है तो ये जल का अपना इसका धर्म है, गुण है अथवा नहीं है, तो आचार्यों ने कहा इससे इसका निराकरण कर सकते हैं, पहचान सकते हैं। अन्वय और व्यतिरेक करके देख लेंगे, अन्वय व्यतिरेक से हमको ज्ञान हो जाएगा कि ये ये गंध किसका धर्म है वास्तव में, ठीक है। तो कहते हैं पहले क्या होता है, अन्वय, हमें अन्वय करना चाहिए। क्या करते हैं कि किसी का भी हमको ज्ञान हो रहा है किसी भी चीज का, तो वो क्या है, उसके होने के कारण से हो रहा है। मानिएगा जल में गंध का ज्ञान हो रहा है, तो वो जो गंध वहाँ पर है, ठीक है, गंध बताया हमने पृथ्वी का लक्षण, ठीक है, पृथ्वी का लक्षण बताया, पृथ्वी में गंध होती है और जल में भी गंध दिख रही है, तो हम यहाँ पर देखेंगे क्या यहाँ अन्वय घटित हो रहा है। अन्वय और व्यतिरेक दोनों दोनों देखने पड़ते हैं साथ साथ। कि गंध हो रही है तो इसका मतलब वहाँ पर गंध उसमें है, गंध माने पृथ्वी का अंश है उसके अंदर, जल के अंदर, इसलिए गंध हो रही है। अच्छा जी, सामने वाला शंका कर दे, भाई ये कैसे कह सकते हैं आप कि उसमें पृथ्वी का अंश है इसलिए उसमें गंध आ रही है। तत्सत्वम माने किसी की भी सत्ता का ज्ञान होता है तो वो तत्सत्व, तत्सत्वे तत्सत्व माने उसके किसी के, उसके होने पर उसकी सत्ता का ज्ञान होना ही क्या होता है, अन्वय। ये संस्कृत के वाक्य का अर्थ है। जैसे जल में गंध का ज्ञान हो रहा है तो इसका मतलब है गंध किसका गुण है? पृथ्वी का। ये तो बता ही दिया। तो पृथ्वी का अंश उसमें है, इसलिए वहाँ पर गंध का ज्ञान हो रहा है। अब कोई आशंका उठा सकता है, आप ये कैसे कह सकते हैं जी कि वह उसमें पृथ्वी है इसलिए गंध आ रही है? हम तो ऐसा मानते हैं कि इसमें पृथ्वी नहीं है, फिर भी जल जल का ये गुण है, जल का ये असाधारण धर्म है गंध। तो कहते हैं चलो जी इसमें हम व्यतिरेक लगा के और देखते हैं, अन्वय लगा करके तो देख लिया, अब इसमें व्यतिरेक लगाते हैं, व्यतिरेक क्लियर कर देगा, व्यतिरेक स्पष्ट कर देगा कि ये जल का धर्म है गंध अथवा नहीं है। कहते हैं कि व्यतिरेक, व्यतिरेक की परिभाषा भी लिख लीजिएगा, तदा भा तदा अभावे तदा अभावो व्यतिरेक। लिखिएगा तदा अभाव, ठीक है, तद अभावे माने हमें यहाँ पर गंध का बोध हो रहा है, यदि उसमें से पृथ्वी का अंश निकाल दिया जाए, अभी तो हम पृथ्वी की बात कर रहे हैं, इसे हर प्रकार हर जगह घटाना होगा, तो कहते हैं तद अभावे माने जिस पदार्थ की जिसका हमें अनुभव हो रहा है वहाँ पर यदि उसका अभाव हो जाए है, तो तद अभाव, तद अभाव उसका तद अभाव होने पर वो भी वहाँ से हट जाता है अपने आप, इसको कहते हैं व्यतिरेक। जैसे अब कहते हैं कि इसमें व्यतिरेक इसलिए लग रहा है क्योंकि जल में हर जगह गंध नहीं है, हर जल में गंध नहीं है, ध्यान देंगे। कहते हैं कि यदि इसमें से पृथ्वी का अंश जो मिल गया है इसमें, उसको यदि जल से बाहर कर दें तो फिर जल में गंध नहीं दिखाई देती है, नहीं अनुभव में आती है, ठीक है। तो इसमें गंध इसलिए आ रही है क्योंकि यहाँ पर भी अन्वय हो गया, पृथ्वी भाग का इस जल में अन्वय होने के कारण से पृथ्वी का जो गुण है, असाधारण धर्म है गंध, वो जल के अंदर प्रतीत हो रही है।
यदि हम उसका व्यतिरेक कर देते हैं, उसमें से निकाल देते हैं पृथ्वी अंश को तो जो पृथ्वी का गुण था, वो गुण जल में नहीं ज्ञान में आएगा, वहाँ नहीं हमें दिखाई देगा, नहीं हमें नासिका से उसकी गंध आएगी गंध आएगी उसमें जल में से। तो इससे क्या हुआ? कहते हैं तद भावे तत्सत्वे तत्सत्वम। जो पार्थिव अंश हैं, मानिएगा जल में पृथ्वी जो अनित्या पृथ्वी है, उस अनित्या पृथ्वी के जो विषय रूपी पृथ्वी है, जैसे वृक्ष आदि हैं, पुष्प आदि हैं तो पुष्प आदि जल में मिल जाते हैं कभी तो उनमें जल में से गंध आने लगती है क्योंकि उसमें पार्थिव अंश मिल गया। ठीक है? ऐसे ही जिस जल में पुष्प पराग आदि पार्थिव भाग का मिश्रण नहीं है, उसमें गंध नहीं आती है, व्यतिरेक हो गया। तो अन्वय और व्यतिरेक से हमने ये जान लिया कि जल में गंध उसका असाधारण धर्म नहीं है, क्योंकि हर जल में गंध नहीं आती है। जब पार्थिव जो अनित्या पृथ्वी है, उसका जो भाग यदि उसमें मिश्रित हो जाता है जल के अंदर तो गंध आती है और उसको यदि निकाल देंगे, व्यतिरेक कर देंगे तो उसमें गंध नहीं आती है। इसका मतलब है या अन्वय और व्यतिरेक से गंध जल का असाधारण धर्म नहीं है। अच्छा जी, पृथ्वी में आप ऐसे घटा लीजिएगा। पृथ्वी में क्या है? अन्वय व्यतिरेक नहीं है। अन्वय से नहीं आया, तत्सत्वे। अनु उसके होने पर वो वहाँ गंध है और उसके निकल जाने से गंध नहीं है, क्योंकि पृथ्वी में हमेशा हर जगह, हर पृथ्वी में परमाणु से लेकर के जो विषय रूपी पृथ्वी है, हर जगह पृथ्वी में हमको गंध मिलती है। इसलिए वहाँ पर अन्वय भी नहीं है और व्यतिरेक भी नहीं। अन्वय का अर्थ होता है संबंध होना। वास्तव में मोटी भाषा में कहें, किसी के संबंध से उसकी सत्ता का वहाँ पर बोध होना और उसके संबंध का विच्छेद या व्यतिरेक शब्द से कहा जा रहा है। यदि उसकी सत्ता का उसमें से विच्छेद कर देते हैं तो उसका वहाँ अभाव हो जाना। जल में पृथ्वी सत्ता का, पृथ्वी पार्थिव भाग का हमने क्या कर दिया, संबंध कर दिया, पृथ्वी के भाग के संबंध से उसमें गंध आने लगी और उसका जब हमने विच्छेद कर दिया, हटा दिया तो गंध वहाँ से समाप्त हो गई। परंतु पृथ्वी में गंध का संबंध नहीं है, इसलिए संबंध नहीं है तो विच्छेद भी नहीं हो सकता। ठीक है, तो अन्वय और व्यतिरेक से हमने जाना है कि जल में गंध नहीं है, माने जल का असाधारण धर्म गंध नहीं है, ये मोटे रूप में शंका आती है, उसका निवारण कर दिया। ऐसे ही वायु, क्या है? ऐसे ही वायु वायु में भी गंध जो आती है वो क्या है, जब वायु चलती है, कुछ फूलों के वृक्ष खड़े हुए हैं या कोई खुशबूदार कोई लताएँ खड़ी हुई हैं, ठीक है, या कुछ भी है, उनके स्पर्श जब उन वायु से स्पर्श करती है तो गंध वायु में मिल जाती है। तो हमको ऐसा लगता है कि वायु में गंध आ रही है, परंतु वो पार्थिव भाग के वायु में संबंध हो जाने से उस वायु को हम गंधवान समझते हैं, परंतु हर वायु में गंध नहीं आती है। जहाँ पर पुष्प पराग आदि का वायु से संबंध नहीं होता है, संस्पर्शन नहीं होता है, स्पर्श नहीं होता है, तो वो वायु हमें गंधवान प्रतीत नहीं होती है। इसका मतलब जिस वायु में गंध आ रही है वो अन्वय से आ रही है, जिस वायु में गंध नहीं आ रही है वो व्यतिरेक से नहीं आ रही है, क्योंकि उसकी सत्ता वहाँ है ही नहीं गंध की, पार्थिव भाग की। तो अन्वय और व्यतिरेक से हमने यहाँ पर मोटे रूप से जो शंका एक कोई उठा सकता था कि जल में गंध आती है, वायु में गंध आती है, तो इसलिए जल का भी गंध धर्म हो सकता है, असाधारण धर्म, और वायु का भी असाधारण धर्म हो सकता है। उसका निवारण हमने इससे कर लेते हैं, अन्वय और व्यतिरेक से। इस अन्वय और व्यतिरेक को आपको अच्छी प्रकार से ध्यान रखना है। लक्षण की परीक्षा करने में ये बहुत सहयोगी है, लक्षण को कसौटी पर उतारने के लिए, ठीक है। अच्छा जी, अब हम क्या है इसमें, ये हो गया आपका अन्वय व्यतिरेक। यहाँ अब हम लक्षण क्या बनाएँगे, लक्षण क्या बनाएँगे? अन्वय व्यतिरेक से हमने ये जान लिया कि जिसका नित्य जिसके साथ संबंध होता है वही उसका धर्म होता है। पृथ्वी का और गंध का जो संबंध है वो कैसा संबंध है? नित्य संबंध है। बोलो कैसा संबंध है? नित्य संबंध है। तो जो हमने अभी परिभाषा यहाँ पर तर्कसंग्रह में पढ़ी थी, ये हम इसको थोड़ा सा ऐसा कर लेते हैं, गंधवती पृथ्वी, ठीक है। यहाँ पर हम परिभाषा क्या कर लेंगे, यहाँ पर इसमें एक शब्द जोड़ लेंगे समवायेन।
क्या? समवायेन, ये शब्द जोड़ देंगे इसमें, फिर ये दोष नहीं आएगा। जो हमने अन्वय व्यतिरेक से दोष देखा था और उसका निवारण तो कर लिया। अब हम यहाँ पर ये कर कहते हैं कि समवायेन गंधवती पृथ्वी, ऐसा लक्षण बना देते हैं। समवाय शब्द का क्या अर्थ है? नित्य संबंध। क्या है? नित्य संबंध। तृतीया है तो अब अर्थ क्या होगा? नित्य संबंध से गंधवती पृथ्वी, अर्थात गंध के नित्य संबंध होने वाली से होने से पृथ्वी कैसी है? गंधवती। गंध का पृथ्वी के साथ में नित्य संबंध है, किसी भी काल में उसका विच्छेद नहीं होता। अब हमने ये कर दिया समवायन गंधवती पृथ्वी, तो अब क्या है? जल में ये लक्षण नहीं घटेगा, क्योंकि जल में गंध नित्य संबंध से नहीं रहती है, क्योंकि कभी जल में गंध देखी जाती है, कभी नहीं देखी जाती है। वायु में गंध समवाय संबंध से नहीं रहती है, कभी वा, किसी वायु में किसी समय में गंध आती है और कभी किसी वायु में किसी समय में गंध नहीं आती है, अर्थात गंध का संबंध नित्य नहीं है, समवाय रूप से नहीं है। इसलिए अब हमने सीधा सा लक्षण क्या बना लिया? समवायेन गंधवती पृथ्वी। समवाय संबंध से जो गंध वाली है वो पृथ्वी होती है। समवाय संबंध से गंध, गंधवान जल नहीं है, गंधवती वायु नहीं है। इसलिए अब ये लक्षण गा, गंध वायु में और जल में नहीं घटेगा। ठीक है, अब हमारा सटीक लक्षण बन रहा है। ठीक है, अब ये सटीक लक्षण बन रहा है, इसकी आज इतनी चर्चा करेंगे कि समवायेन गंधवती पृथ्वी। ठीक है, तो आज की कक्षा में मुख्य रूप से मैं आपको बताऊँगा, धीरे धीरे चलेंगे क्योंकि एक बार में अधिक पढ़ा देने से आपको समझ में नहीं आएगा, ऊपर से निकल जाएगा। एक तो अन्वय और व्यतिरेक। जब भी हम कभी लक्षण की परीक्षा करें तो वहाँ पर यदि अन्वय व्यतिरेक की आवश्यकता हो तो अन्वय और व्यतिरेक लगा करके उसको घटा करके देखें। ठीक है, अब ये जो लक्षण बना लिया, अब ये अतिव्याप्ति, अव्याप्ति और असंभव दोष से रहित हो गया। क्या हो गया? दोष से रहित हो गया। ठीक है, तो आइएगा, बस इतना ही करेंगे आज कक्षा में, ठीक है। अन्वय व्यतिरेक को समझ लीजिएगा, परिभाषा मैंने बता दी है, फिर आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। अब इसी इसमें एक लक्षण और रह गया है, इस लक्षण में थोड़ी सी शंका एक और है, वो आगे की कक्षा में चर्चा करूंगा कि काल जो हमने ये समवायीन संबंध माने समवाय संबंध से गंधवती पृथ्वी है, <laughs> ये लक्षण यदि हम मोटे रूप में देखेंगे तो काल में भी घटित होने लगता है। क्या होने लगता है? काल में घटित। अब काल में से कैसे रोकेंगे? जो हमें केवल पृथ्वी में ही रखना है गंध का लक्षण। गंधवती पृथ्वी माने समवायेन गंधवती पृथ्वी केवल पृथ्वी में ही सम घटना चाहिए। तो काल में, क्योंकि काल का संबंध संसार में जो भी जन्य पदार्थ हैं उन सबके साथ में है, वो सबका आधार है काल। काल सबका आधार है। तो उसमें कैसे निवारण होगा? उसमें कैसे निवारण होगा? अगली कक्षा में आपको निवारण बताएंगे और फिर आगे कक्षा में जल का लक्षण देखेंगे, ठीक है। चलिएगा, जिन भी पाठकों को ये पुस्तक चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर लीजिएगा devvani sanskritam team से। आप ऑनलाइन बैठे बैठे इस पुस्तक को मंगा सकते हैं और एक अच्छा ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। जो षड दर्शन फिलोसॉफी है, षड दर्शन जिसको कह सकते हैं, भारतीय फिलोसॉफी है, तो उसको समझ सक, समझने में सहायक ग्रंथ है, ठीक है। नहीं तो समझ में नहीं आता, बस भारतीय, भारतीय दर्शन, भारतीय दर्शन, भारतीय दर्शन, भारतीय दर्शन तो और भी है, पर हम षड दर्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है। इनको आस्तिक दर्शन भी कहा जाता है। चलिए, सर्वेभ्यो नमः।